हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम एक पाठ पढ़ेंगे जिसका नाम है ऊँट का कूबड़। बच्चों, इस पाठ के माध्यम से लेखक ने हमें ये समझाया है कि हमें कभी भी आलस नहीं करना चाहिए और हमेशा मेहनत करते रहना चाहिए ताकि हम जीवन में सफल हो सके। तो चलिए इस पाठ को आरंभ करते हैं।
बात उस समय की है जब सृष्टि का आरंभ हुआ था और धीरे-धीरे मनुष्य ने अपनी बुद्धि के बल पर जानवरों को पालतू बनाकर उनसे तरह-तरह के काम लेना शुरू कर दिया था। उन्हीं दिनों काम से बचने के लिए एक ऊँट भयानक रेगिस्तान में रहा करता था और सारा दिन बस चिल्लाता रहता था।
हफ हफ।
वह कांटेदार झाड़ियाँ और पौधे खाकर अपना काम चला लेता था। जब भी कोई उससे बात करने की कोशिश करता तो वह कुछ बोलने का कष्ट भी न उठाता, बस हफ हफ ही करता। एक दिन पीठ पर सामान लादे और मुँह में लगाम कसे एक घोड़ा उसके पास आया और बोला, ऊँट भाई, चलो सामान ढोने में मेरी मदद करो। आदत के अनुसार ऊँट ने कहा और चुप्पी साध गया। घोड़े ने जाकर सारी बात मनुष्य को बताई। उसके बाद एक कुत्ता मुँह में लकड़ी का टुकड़ा दबाए ऊँट के पास आया और बोला,
ऊँट भाई, चलो हमारी तरह काम में जुट जाओ।
ऊँट हफ कहकर पत्तियाँ चबाने लगा। कुत्ते ने भी सारी बात जाकर मनुष्य को बताई। अगले दिन कंधे पर हल बांधे एक बैल ऊँट के पास आया और बोला,
चलो मेरे साथ चलकर खेत में हल चलाओ।
ऊँट हफ कहकर मस्ती में झूमता रहा। बैल ने भी सारी सच्चाई जाकर मनुष्य को बताई। अगले दिन मनुष्य ने घोड़े, कुत्ते और बैल तीनों को बुलाया और कहा, मुझे तुम तीनों के लिए बहुत दुख है, लेकिन दुनिया नई है, इसलिए मेहनत तो करनी ही होगी। मुझे पता है कि हम्फ हम्फ करने वाला वह जानवर काम नहीं करेगा। तुम तीनों को दोगुना काम करना पड़ेगा। मनुष्य के इस आदेश पर तीनों को बड़ा गुस्सा आया, पर क्या करते, मजबूरी थी। तभी हफ हफ करता हुआ ऊँट वहाँ से गुजरा और तीनों को काम करता देख मुस्कुराता हुआ चला गया।
रेगिस्तान का स्वामी एक जिन्न था। वह धूल की आंधी में लिपटा एक पल में यहाँ से वहाँ चला जाता था। उसने घोड़े, कुत्ते और बैल को मुँह लटकाए काम करते देखा तो पूछा,
क्या हुआ? तुम्हें क्या कष्ट है?
घोड़ा बोला, रेगिस्तान के मालिक, यह दुनिया नई और इतनी बड़ी है। आप ही बताइए कि क्या यह सही है कि सब काम करें और एक जानवर कामचोर बना रहे?
बिल्कुल नहीं।
जिन ने कहा, इस रेगिस्तान में ऊँची गर्दन और लंबे लंबे पैरों वाला एक भयानक प्राणी है जो कोई भी काम नहीं करता। घोड़े ने बताया।
अच्छा, मैं समझ गया। वह ऊँट है। क्या कहता है वह?
जिन ने पूछा।
वह केवल हम बोलता है, बस हम।
कुत्ता बोल पड़ा।
अच्छा ठीक है, अब मैं उसका इलाज करता हूँ।
यह कहकर जिन धूल की आंधी में लिपटा एक ही पल में ऊँट के पास पहुँच गया। ऊँट उस समय पानी में अपनी परछाई देख रहा था और अपना विशाल शरीर देख देख कर खुश हो रहा था। जिन ने कहा,
मेरे विशाल मित्र, यह मैं क्या सुन रहा हूँ? दुनिया नई है, यहाँ काम करने वालों की ज़रूरत है और तुम कोई काम नहीं करते।
ऊँट ने कहा, जिन बोला,
हफ। मैं तुम्हारी जगह होता तो यह शब्द दोबारा मुँह से नहीं निकालता। मैं चाहता हूँ तुम काम करो।
ऊँट फिर बोला, हफ। और यह शब्द पूरा होते होते उसकी सुंदर चिकनी पीठ पर एक बड़ा सा कूबड़ निकल आया। जिन ने कहा,
जाओ, अब काम पर जाओ। अपनी पीठ पर इतना बड़ा कूबड़ लेकर मैं कैसे काम करूँगा?
ऊँट परेशान होकर बोला,
यह कूबड़ हम काम में तुम्हारी मदद करेगा। तुमने कई दिन गवा दिए हैं। इस कूबड़ की मदद से अब तुम कुछ दिन बिना खाए पिए काम कर सकोगे। यह मेरी ओर से तुम्हें भेंट है।
यह कहकर जिन गायब हो गया। पीठ पर कूबड़ लिए ऊँट घोड़े, कुत्ते और बैल के पास गया और उनके साथ काम में जुट गया। तब से आज तक ऊँट की पीठ पर कूबड़ बना हुआ है और वह बिना खाए पिए काम करने में उसकी मदद करता है।
उम्मीद करती हूँ बच्चों, आपने इस पाठ का आनंद लिया होगा और आप भी जान गए होंगे मेहनत करने से सब कुछ मुमकिन है, जीवन में सब कुछ पाया जा सकता है। अब इस पाठ का अभ्यास कार्य स्वयं कीजिए।